दोस्तों नमस्कार। सर्वप्रथम आप सभी को यूपीपीएससी मुख्य परीक्षा में शामिल होने की अग्रिम हार्दिक शुभकामनाएं और बेस्ट ऑफ लक सभी को। एक लास्ट मोमेंट पर कुछ मैं बातें आपसे शेयर करूंगा, विशेषकर निबंध को लेकर के, कि आप निबंध लिखने के साथ-साथ अगर कुछ आप रणनीतिक समस्याएं जो होती हैं उसको सुधार लें तो आप जो है पक्का है 10 से 15 नंबर बढ़ा सकते हैं, 4-4 5-5 नंबर प्रत्येक निबंध में। तो चलिए बात कर लेते हैं इन शॉर्ट क्या-क्या हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे दोस्तों। पहले तो सर्वप्रथम निबंध का चयन बहुत सोच समझ के करें। ये देखिए तीनों खंड से टॉपिक ऐसा चुने जो आपके इंटरेस्ट से मैच करता हो, अलग-अलग तरह के टॉपिक हो, डाइवर्सिटी हो, जिसकी प्रस्तावना कुछ आपको याद हो, कुछ कहानी, कुछ कोटेशन, कुछ कविताओं के रूप में। ये पहली सावधानी रखेंगे। दूसरी है दोस्तों कि निबंध का टॉपिक चुनते समय इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि यदि आप किसी आम टॉपिक पर निबंध लिख भी रहे हैं तो आपका निबंध सबसे अलग होना चाहिए। अलग इन द सेंस कि ऐसा नहीं है कि कुछ उल्टा सीधा लिखने लगो आप। अलग का मतलब ये है कि आप यूनिकनेस, कुछ सुझाव और समस-, आप जो है समस्याओं का समाधान जरूर दें। किसी भी निबंध को जितने अधिकतम आयाम हो आप मैक्सिमम, जैसा कि मैंने बताया है जीएस के सारे पेपर से कनेक्ट करते हुए आप लिखेंगे, ऐतिहासिक, राजनीतिक, आर्थिक सारे पक्षों को लिखते हुए मैक्सिमम डाइवर्सिटी अपने निबंध में दिखानी है। और साथ ही दोस्तों ध्यान रहे कि प्रस्तावना में कभी परिभाषा नहीं लिखनी होती। प्रस्तावना हमेशा कविता, कोटेशन आदि के माध्यम से समझाने और निष्कर्ष में जाकर के आप उसको कंक्लूड करने की आवश्यकता होती है, ठीक है ना। और अंतिम बात जो है वो दोस्तों वो है कि निष्कर्ष को देखिए, बहुत सारे लोग हैं निष्कर्ष लिखते ही नहीं है। निष्कर्ष अगर आपको नहीं भी बन रहा है तब भी 4-5 लाइन जरूर लिख दें, जिससे क्या होता है कि वो एग्जामिनर को लगता है कि हाँ इनके पास अपना कुछ कंक्लूजन, कुछ क्रक्स है। तो इन सभी डिटेल मुद्दों पर बात करेंगे दोस्तों। नमस्कार दोस्तों, मैं Dhananjay Singh आप सभी का स्वागत करता हूं अपने प्लेटफॉर्म Abhiyaan Civil Services पर, जिसमें हम लोग आज बात करेंगे इन 5 मुद्दों पर कि निबंध लेखन में कौन-कौन सी सावधानियां रखनी चाहिए। तो पहली सावधानी पर हम बात करते हैं। टोटल 10-12 मिनट की वीडियो होगी, ज़्यादा लंबी नहीं होगी, और इसमें आप इन सावधानियों पर जरूर ध्यान दें। तो पहली सावधानी क्या है दोस्तों कि निबंध का चयन करते समय यह बात ध्यान दें कि तीनों निबंध, यानी कि आपको पता है सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी होते हैं। जैसे पहले सेक्शन को हम ले लेते हैं, सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक और आपके कुछ साहित्यिक मुद्दे आते हैं। अब इन मुद्दों में से अगर आपका लिटरेचर सब्जेक्ट रहा है, आपको कविता, कोटेशन, कहानियां याद होती हैं अच्छे से, साहित्यिक लहजे में आप लिखना पसंद करते हैं, तो ज़रूर लिटरेचर से लिखें। अगर आपका ये सारा लिटरेचर नहीं है, इंटरेस्ट नहीं है, कविता कहानी नहीं है, तो लिटरेचर को मत उठाएं। आप कोशिश करें कि सोशल इश्यूज पे एक ना एक निबंध आपको मिल जाता है। पॉलिटिकल लिखने से बचें, लेकिन अगर आपकी राजनीतिक समझ अच्छी है, अच्छी इन द सेंस कि आप ना तो भक्त हैं किसी के, ना चमचे हैं। अगर मानसिक रूप से आप तैयार हैं, सभी का आलोचना और सभी के बारे में अच्छी बातें लिख सकते हैं, तो आप ज़रूर लिखें पॉलिटिकल, क्योंकि पॉलिटिकल कोई लिखता नहीं और आप लिखेंगे और आपका कोई राजनीतिक दर्शन उसमें दिखना नहीं चाहिए और आपका एक अलग फिलोसफी हो अगर पॉलिटिकल, जैसे कि मैं लिखता था और मुझे नंबर भी अच्छे मिले हैं। अगर आप इस तरीके की जो है आ, आ, वो रखें, क्षमता रखें तो लिख सकते हैं, नहीं तो मत छुएं इसको। सोशल इश्यूज पे मुद्दे कोई ना कोई आपको मिल जाते हैं, ठीक है ना। वैसे ही कोशिश करें कि बाकी दोनों के करंट के मुद्दे उठाएं। करंट में खास करके आईआर के मुद्दे हों तो ज़रूर उसको लिखें, और आईआर के जितने भी आयाम, डायमेंशन मैंने आपको आईआर के क्लास में भी बताया है और अन्य में भी बताया है, तो उसको ज़रूर फॉलो करें। डाइवर्सिटी ज़रूर रखें, सारे डायमेंशन को कैसे डाइवर्सिफाई करें उस पर भी हम अभी बात करते हैं। निबंध का टॉपिक चुनते समय इस बात पर ध्यान देना कि टॉपिक जो है बहुत बड़ा टॉपिक ना हो। यदि आप किसी आम टॉपिक पर निबंध लिख भी रहे हैं तो आपको क्या कहें, निबंध सबसे अलग होना चाहिए। जैसे कुछ होता है कि लोकतंत्र की विशेषताएं मान लीजिए पूछ दिया, बहुत सामान्य टॉपिक है, लोकतंत्र पर कभी हर दूसरे साल एक प्रश्न पूछ देता है, इस पर सभी लोग लिखेंगे, ठीक है ना, मैक्सिमम लोग इसी पर लिखेंगे। ये आप लिखिए, लेकिन वो कैसे लोकतंत्र को आप कैसे भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र बना, सबसे ज्यादा वोटर भारत में है, तो आप अगर इस पर अपनी अच्छी पकड़ रखते हैं, राजनीतिक समझ रखते हैं, तब आप लिखेंगे। और जो हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो हैं, जो सबसे बेस्ट हैं, चाहे कुरैशी साहब से शुरू कर सकते हैं या सबसे बेस्ट जो है आपके जो बेस्ट आपके कोई भी इलेक्शन कमिश्नर है उससे शुरू कर सकते हैं, जहाँ से सुधार बहुत हुए हैं, ठीक है ना। सुधार जो हुए हैं उन सुधारों को लिख करके अगर आप करेंगे, आप नब्बे के दशक में जाएंगे, चुनाव कैसे होते थे, अब कैसे होते, कैसे बैलेट लूटे जाते थे, अब कैसे ईवीएम कैसे हेल्प कर रहा है, कोई भी कोई आप नेगेटिव से लेकर के पॉजिटिव एस्पेक्ट को रखते हैं तो ये टॉपिक, आम टॉपिक पर भी आप अच्छा निबंध लिख सकते हैं। किसी भी निबंध को जितने अधिकतम आयाम में आप लिख सकते हैं, जैसा कि मैंने बताया जीएस पेपर वन से लेकर के पेपर सिक्स तक, ठीक है ना, आप सभी आयाम अब सिक्स तक का हो गया आपका यूपी स्पेशल। बिल्कुल अगर आप निबंध लिख रहे हैं और यूपी से संबंधित कुछ मुद्दे हैं, जैसे आप किसी परियोजना पर, योजना पर लिख रहे हैं, उज्ज्वला योजना पर लिख रहे हैं, उज्ज्वला योजना अगर आज से पूछ दिया जाता है परीक्षा में, या पीएम किसान सम्मान निधि से प्रश्न पूछ दिया जाता है, या आप मिशन गति शक्ति से पूछ दिया जाता है, इन तीनों में से किसी पर भी पूछता है, उत्तर प्रदेश में उसका डेवलपमेंट क्या है, किस फेज में है, आप उसको दिखा सकते हैं। विमेन इंपावरमेंट पे पूछता है तो आप मिशन शक्ति जो है उत्तर प्रदेश का जरूर दिखाएंगे। इन सब छोटी छोटी बातों पर आप विशेष ध्यान देंगे कि उत्तर प्रदेश के पहलुओं को जरूर, ज्यादा नहीं, दो चार लाइन जरूर इन्वॉल्व करेंगे। तो ये आप डायमेंशन को मैक्सिमाइज करेंगे, historical, geographical, political, economical, social, global, और उसके अलावा भी आपके हैं, जैसे कुछ शब्द जो है आपके निबंध में जरूर होने चाहिए, जैसे कि समावेशी विकास, ठीक है ना, इंक्लूसिव डेवलपमेंट आपको जरूर डालना चाहिए, इको फ्रेंडली बातें जरूर होनी चाहिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट की शब्द जरूर आने चाहिए। और आजकल जो है पेपर बचाओ या जो है जलवायु परिवर्तन से संबंधित, ये बातें ऐसी हैं जो आप डालेंगे तो एक्स्ट्रा इम्पैक्ट डालता है आपके निबंध पर। क्लियर है ना? और दोस्तों यहाँ पर चौथी जो बात है कि प्रस्तावना में कभी परिभाषा नहीं लिखनी चाहिए। बहुत सारे लोग तो मैं देखता हूँ कि 99% स्टूडेंट जो है वो क्या करते हैं, परिभाषा से शुरू कर देते हैं। भाई ये जीएस का प्रश्न नहीं है आपका, आप जो है सामान्य उत्तर लिखने से अच्छा है कि कविता कोटेशन से शुरू कर दीजिए, ठीक है ना। कविता कोटेशन से शुरू करिए, फिर परिभाषा लिखिए, लेकिन कोटेशन को थोड़ा सा मॉडिफाई करिए। मान लीजिए आपसे पूछ दिया रहा है क्रिप्टो करेंसी पर कोई निबंध आ गया, क्रिप्टो करेंसी क्या है, तो करेंसी जो पहले बार्टर सिस्टम कैसे चलता था हमारे यहाँ, मुद्रा की व्यवस्था कैसे डेवलप हुई, मुद्रा कैसे फिजिकल आई, कैसे पेपर मुद्रा आई, फिर उसके बाद जो है हमारे पास कैसे डिजिटल मुद्रा आई, और डिजिटल के बाद जो है क्रिप्टो करेंसी कैसे आई। तो ये डेवलपमेंट अगर आप दिखा पाएंगे तब जाकर के आपका निबंध बहुत अच्छा रहेगा। प्रस्तावना में कभी सीधे परिभाषा लिखने से आपके नंबर बहुत कम हो जाते हैं, बहुत सामान्य होते हैं, आप निबंध पढ़ता नहीं एग्जामिनर। हमेशा ध्यान रखिएगा, निबंध पढ़वाना सबसे अच्छी बात है और वो कला है। सुझाव और निष्कर्ष जितना अच्छा लिख सकें वो ज़रूर लिखें। सुझाव आप कुछ ऐसे सुझाव हैं जो आप किसी कमेटी रिकमेंडेशन आदि को क्या कर सकते हैं, सीधे कॉपी पेस्ट अपना सुझाव बना करके लिख सकते हैं। डब्ल्यू एच ओ के रिकमेंडेशन है, मान लीजिए हेल्थ पर कुछ है, कोरोना पर कुछ है, कुछ भी कुछ भी मान लीजिए कि पेंडेमिक पे कोई प्रश्न आ गया, तो आप डब्ल्यू एच ओ के रिपोर्ट के जो आते हैं ना कि सुझाव आते हैं, जैसे कि अगर सेकेंड ईयर से अगर मान लीजिए कि आपसे पूछ दिया गया आ, किसी पर निबंध पूछ दिया गया, मान लीजिए कि राज्यपाल पे संबंधित कोई निबंध है या राजनीतिक व्यवस्था है जो केंद्र राज्य संबंध पर आपसे कोई निबंध पूछा, तो आप जो है सेकेंड एआरसी जो है कमीशन, पंछी कमीशन, इनके रिपोर्ट में बहुत सारे सुझाव दिए गए हैं, उन सुझाव को अपना सुझाव बना करके लिख सकते हो। कुछ सुझाव अगर याद है आपको तो सीधे एआरसी कोट कर सकते हो, या आप बताओ मेरे हिसाब से ऐसा होना चाहिए। कुछ बड़े बड़े जो आपके अभी देख रहे हैं कि कुछ डी वाई चंद्रचूड़ जी बहुत सारे ऐसे बातें बोले हैं जो होना चाहिए लोकतंत्र को बढ़ावा देने के लिए। अभी आपने देखा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया पर एक बड़ा वर्डिक्ट आया था जिसको संसद ने बदल दिया। अब जो है उस वर्डिक्ट में डी वाई चंद्रचूड़ ने लोकतंत्र से लेकर के और बहुत सारी बातें ऐसी कही हैं कि लोकतंत्र क्या है, कैसे उसको जीवित रखना चाहिए, कौन लोग किसके पक्ष में क्या करने चाहिए, जनता को क्या सोचना चाहिए, हम कैसे सरकार के एक अंग के रूप में कैसे सक्रिय रह सकते हैं, इन सब बातों को अगर आप लिखते हैं तो आपको बहुत अच्छा नंबर मिलेगा। निष्कर्ष कंक्लूड जरूर करिए, अगर आपको नहीं भी आ रहा है फिर भी ठीक है ना, एक लास्ट पैरा जो है मेरे हिसाब से तो सात से आठ लाइन होनी चाहिए, लेकिन आप नहीं लिख पा रहे हैं तो कम से कम तीन चार लाइन आप जरूर लिखिए। ये सारी जानकारी दोस्तों, अगर इन जानकारियों को आप रखते हैं और सावधानियां कुछ बरत लेते हैं, ड्राफ्टिंग बिना किए निबंध नहीं लिखना है। हमेशा मैं हमेशा समझाता हूं, मैं तो ऐसा ही निबंध बताता ही हूं कि आपको दिमाग में सिर्फ ड्राफ्ट ही जाएगा, आप पहले पैराग्राफ्स जरूर बांट लेंगे। आठ से दस पॉइंट में मैं सारा निबंध दिखाता हूं आपको, वैसे आठ से दस पैरा वहां बना लेना है। कभी भी हेडिंग डाल करके आदि जो है निबंध नहीं लिखना है, आपको पैराग्राफ्स में लिखना है। फ्लो चार्ट अगर जरूरी हो तो 10% पेज पर बना लेना है, मैक्सिमम इतना करना है, ज़्यादा नहीं करना है। तो ये सारी सावधानियां दोस्तों, आप सभी को अग्रिम शुभकामनाएं, कॉन्ग्रेचुलेशंस और बेस्ट ऑफ लक सभी को। UPPSC Mains 2023 जो दे रहे हैं उनके लिए भी, जो लोग नहीं दे रहे हैं वो लोग भी ये वीडियो देखें और सोचें और समझें कि क्या-क्या सावधानियां हम रखते हैं जिसको अभी दैनिक जीवन में हम अगर उपयोग कर सकें तो ये काम हमारे लिए 2024 में और अच्छा हो जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। आशा करता हूं आप लोग ग्रुप से कम से कम 8-10 लोग जो है एसडीएम का पोस्ट जरूर मारेंगे। मिलते हैं हम लोग। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।